नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर Kailash Yadav आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ हमारे YouTube चैनल हमारी रंगीन दुनिया में। सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे रेगुलर सब्सक्राइबर जो रेगुलरली हमारे अपलोड किए गए वीडियो को लाइक करते हैं, उस पर कमेंट करते हैं और और लोगों को भी सब्सक्राइब करने के लिए मोटिवेट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि videography और photography में Shutter Speed क्या होती है, Shutter Speed का महत्व क्या है, shutter speed, slow shutter speed, high shutter speed का इम्पैक्ट क्या होता है। तो हम जानेंगे कि Shutter Speed क्या होती है। और इस वीडियो को चालू करने से पहले मैं सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जिन्होंने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्द से जल्द हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, ताकि हमें और ऐसे रंजक, मनोरंजक और जानकारी से पूर्ण वीडियो अपलोड करने के लिए प्रोत्साहन मिले। तो चलिए देखते हैं। photography में एक्सपोजर ट्रायंगल का सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर है। photography में सबसे अहम चीज़ है एक्सपोजर, यानी फोटो फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी लाइट, और इस एक्सपोजर को निर्धारित करने वाले चार कारक होते हैं। वो चार कारक कौन से हैं? वो सब में पहला उसका कारक है लेंस का अपर्चर, दूसरा कारक है कैमरे की Shutter Speed, तीसरा कारक है कैमरे का आईएसओ, और चौथा कारक है सब्जेक्ट के ऊपर पड़ने वाली रोशनी लाइट। इनमें से जो पहले तीन हैं उसको हम एक्सपोजर ट्रायंगल कहते हैं। एक्सपोजर ट्रायंगल जितना सही और सटीक होगा उतना ही बेहतरीन फोटो निकलेगा। तो हम एक्सपोजर ट्रायंगल जिसमें अपर्चर, Shutter Speed और आईएसओ आता है, इसके बारे में एक एक से देखेंगे। तो आज हम इस वीडियो में Shutter Speed का मायना, Shutter Speed का महत्व के बारे में जानेंगे। क्या होता है Shutter Speed, फोटो के एक्सपोजर को यह किस तरह प्रभावित करता है और photography में इसकी क्या भूमिका है, इसका क्या रोल है। तो पहले जानते हैं कि Shutter Speed यानी क्या। कैमरे का एक बेहद अहम कंपोनेंट होता है शटर, जो लेंस और इमेज सेंसर या फोटो फिल्म के बीच में रहता है। कैमरे का शटर एक खिड़की की तरह होता है जिससे खुलने पे लाइट डिजिटल कैमरे में या उसके सेंसर तक पहुंचती है और फिल्म कैमरे में उसके फिल्म तक पहुंचती है। तस्वीर लेने के लिए कैमरे को सब्जेक्ट पर फोकस करने के बाद जब हम शटर बटन को दबाते हैं तो एक क्लिक की आवाज़ आती है। यह इस शटर को खुलकर बंद होने की आवाज़ होती है। शटर कर खुलकर बंद होने में जितना समय लगता है, उसे Shutter Speed कहते हैं। आपको समझ में आ रहा है ना दोस्तों कि कैमरे का जब हम शटर बटन रिलीज़ करते हैं तो जितने सेकंड के लिए, माइक्रो सेकंड, नैनो सेकंड के लिए हमारा वो खिड़की ओपन होगा, उसको, उस पर उसकी Shutter Speed काउंट की जाएगी। मतलब सेंसर या फ़िल्म तक लाइट पहुँचने के लिए शटर जितनी देर के लिए खुला होगा, वही उसकी Shutter Speed मानी जाएगी। ज़रूरत के हिसाब से इसे आप अपने कैमरे में सेट कर सकते हैं। इसे एस नाम से कैमरे में व्यक्त किया जाता है और यह सेकंड के रूप में काउंट किया जाता है। इसे ऐसे समझ सकते हैं, shutter speed S is equal to one oblique hundred. इसका मायना यह होता है कि शटर की खिड़की सेकंड के सौवें हिस्से के लिए खुली और फिर बंद हो गई, यानी कैमरे का सेंसर या फ़िल्म तक लाइट पहुँचने के लिए शटर सेकंड के सौवें हिस्से तक खुला रहा। शटर यदि एक ऑब्लिक टू फिफ्टी रहा तो खुला हुआ हिस्सा सेकंड के ढाई सौवें हिस्से यानी माइक्रो सेकंड से भी कम टाइम के लिए खुला था। Shutter Speed जितना अधिक होगी, शटर उतनी ही तेज़ी से बंद हो जाएगा और सेंसर को लाइट उतनी ही कम मिलेगी। कैमरे के अधिकतम Shutter Speed उसकी महत्वपूर्ण विशेषता होती है। उदाहरण के लिए अगर हमने निकॉन का कैमरा लिया तो उसकी Shutter Speed 3400 की होती है, जबकि प्रोफेशनल कैमरे की Shutter Speed अमूमन 8000 तक पाई जाती है। अब हम जानेंगे कि photography में Shutter Speed का क्या रोल होता है। हमने अक्सर सुना था हर फोटोग्राफर के थ्रू कि ये Shutter Speed इतनी होगी तो फोटो ऐसा आएगा, Shutter Speed अगर स्लो होगी तो फोटो ऐसा आएगा। तो हम अभी उसको प्रैक्टिकली समझने की कोशिश करेंगे कि Shutter Speed की भूमिका क्या होती है। Shutter Speed का पहला काम होता है एक्सपोजर कंट्रोल। Shutter Speed का एक्सपोजर पर बहुत ही महत्वपूर्ण इम्पैक्ट होता है, इफेक्ट होता है। Shutter Speed जितना फास्ट होगा, एक्सपोजर का ब्राइटनेस उतना ही कम होगा और इसके विपरीत Shutter Speed जितना स्लो होगा, एक्सपोजर का उतना ही अधिक ब्राइट होगा। जैसे Shutter Speed एक ऑब्लिक सौ की तुलना में Shutter Speed एक ऑब्लिक साठ अधिक ब्राइट एक्सपोजर देगा, बशर्ते अपर्चर कांस्टेंट रहना चाहिए। मैंने इसके पहले भी आपको कहा था कि अपर्चर और आईएसओ और उसके साथ में अगर आपने Shutter Speed का कॉम्बिनेशन किया, तभी आपको मनचाहा इम्पैक्ट मिल पाएगा। यह बात ध्यान में रखना ज़रूरी है कि Shutter Speed को एक्सपोजर के बाकी दोनों कारकों, जैसे कि अपर्चर और आईएसओ के साथ ध्यान में देखा जाना चाहिए। एक्सपोजर पर हमेशा अपर्चर, Shutter Speed, आईएसओ तीनों का सम्मिलित असर होता है, ये बात महत्वपूर्ण है। मोशन कैप्चर photography में दो तरह के मोशन होते हैं। पहला, आपके कैमरे का हिलना, कैमरा शेक जिसे कहते हैं, और दूसरा, सब्जेक्ट की गति या उसका हिलना, यानी सब्जेक्ट का मोशन। उचित Shutter Speed का इस्तेमाल करके इन दोनों फोटो में हम मोशन प्रभाव को नियंत्रित कर सकते हैं। इन दोनों मोशंस गतियों को दो तरीके से कैप्चर किया जाता है। पहला होता है मोशन फ्रीज और दूसरा होता है मोशन ब्लर। Shutter Speed के ये बहुत ही महत्वपूर्ण इस्तेमाल है। Shutter Speed का मोशन पर इफेक्ट कुछ इस तरह से देखा जाता है कि हमको अगर कोई मोशन को फ्रीज करना है तो हमें Shutter Speed बढ़ाकर मोशन फ्रीज करना चाह करना आना चाहिए, यानी बिना ब्लर की तस्वीर ली जा सकती है अगर हमने Shutter Speed बढ़ाई। कैमरा हिलने के कारण उत्पन्न ब्लर फोटो का जो धुंधलापन होता है उसे Shutter Speed को बढ़ाकर दूर किया जा सकता है। साधारण स्पीड पर अगर हम घूमते पंखे को कैप्चर करने की कोशिश करेंगे तो बिना मोशन ब्लर तस्वीर पाने के लिए हमें उसकी Shutter Speed बढ़ानी होगी। अमूमन हमने देखा है कि जब हम हमारे कैमरे से फोटो लेते हैं तो जिस ऑब्जेक्ट की हमें तस्वीर खींचनी है उसकी गति के अनुरूप हमको हमारे Shutter Speed की गति बढ़ानी होगी ताकि हमको वो मोशन फ्रीज करना आ सके। या फिर अगर हमको उसका मोशन नहीं चाहिए, उसका मूवमेंट चाहिए, तो हमको Shutter Speed कम करनी होगी ताकि झरना मखमली रूप से आपको दिखाई। अगर तेज़ी से उड़ने वाली छोटी चिड़िया को मोशन 1200 सेकंड या उससे अधिक Shutter Speed पर शूट किया जाए तो वो चिड़िया का मूवमेंट फ्रीज हो सकता है। जैसे हाई Shutter Speed है, वैसे ही स्लो Shutter Speed का भी इस्तेमाल बहुत बेहतरीन तरीके से हम अपनी photography videography में कर सकते हैं। स्लो Shutter Speed ने पानी के बहाव को ब्लर किया और इस तरह मखमली इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। हम अमूमन देखते हैं कि जो झरनों की फ़ोटो होती है उसकी फ़ोटो को अगर आपने Shutter Speed आपने कम कर दी तो ऊपर से जो गिरता हुआ पानी है वो आपको मखमली चादर जैसा दिखने लगेगा।
जबकि मोशन ब्लर सावधानी के साथ Shutter Speed पर मोशन ब्लर का इफ़ेक्ट करना आना चाहिए। बहते पानी का मखमली इफ़ेक्ट वाली तस्वीर ऐसे ही ली जाती है, जैसा मैंने बताया। स्लो Shutter Speed को उचित प्रयोग से गति यानी स्पीड में तस्वीर को उतारना संभव होता है। रात के समय 15-30 सेकंड या उससे अधिक अल्ट्रा स्लो Shutter Speed पर तारों की लकीर, हम photography आजकल काफ़ी ऐसे क्रिएटिव फोटोग्राफ देख रहे हैं जिसमें टूटता हुआ तारा इधर से उधर जा रहा है और हमको तारों की ऐसी लकीर दिखाई देती है। तो ये इम्पैक्ट कहाँ से आता है? तो ये Shutter Speed से ही आपको कैप्चर करना आएगा। गति यानी मोशन के नियंत्रण में Shutter Speed का अहम रोल होता है। सोच समझकर चुना गया Shutter Speed और लाइटिंग का फ्लैश स्किलफुली प्रयोग करने पे आपको मनचाहा फोटोग्राफिक इफ़ेक्ट दे सकता है। इसलिए स्पीड के इस्तेमाल पर कमांड हासिल कर आप बेहतरीन कलात्मक तस्वीरें खींच सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं और एक क्रिएटिव फोटोग्राफर बन सकते हैं। आपको याद रखना है आईएसओ, अपर्चर और Shutter Speed, ये तीनों के कॉम्बिनेशन से ही।